Jammu Ladakh vision देखने वाले सभी नाजरीन को हिना शबीर का सलाम पहुँचे। नाजरीन, आपको बता दूँ कि कल शाम को जो है डोडा के असर के जंगलों में कल मिलिटेंट्स और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान तसादुम शुरू हुआ और आज भी आपको बता दूँ कि आज जो है दूसरा दिन है और अभी भी जो है वहाँ पर तसादुम जारी है। ऐसे मैं आपको बता दूँ कि कल जो उस एनकाउंटर को लीड कर रहा था, जो आर्मी ऑफिसर उस एनकाउंटर को लीड कर रहा है जिसका नाम दीपक बताया जा रहा है, वो जो है कल जख्मी हुए थे और आज सुबह जो है ये बताया जा रहा है कि जख्मों की ताब न लाए हुए वो चल बसे हैं। यानी इस एनकाउंटर में, ये जो डोडा का एनकाउंटर है, इसमें एक आर्मी ऑफिसर जो है वो शहीद हुए हैं। वही अगर हम मिलिटेंट्स की बात करें तो जब पुलिस जो है वहां पर पहुंची, जब सीआरपीएफ जो है वो वहां पे पहुंचे, उन्होंने देखा कि वहां पर जो है कुछ खून के धब्बे हैं और वहां पर उन्होंने ये भी देखा कि वहां पे जो है कुछ तीन रक्सैक भी जो है उन, उन्होंने बरामद किए। वही अगर हम गन्स की बात करें तो वहां पर जो है एम फोर कार्बाइन भी पाया गया, जिसको जो है वही मौके पर सीज किया गया। और ऐसे में अगर हम वहाँ एनकाउंटर की बात करें तो अभी भी जो है मुठभेड़ जारी है, गोलियों की जो गोलियों का जो तबादला है वो अभी भी जारी है। और ऐसे में आपको बता दूं कि लगातार जो है पिछले कई दिनों से हमने देखा कि जगह जगहों पर जो है एनकाउंटर जारी हुआ है। वही अगर हम साउथ कश्मीर के कोकरनाग इलाके की बात करें तो आज पांचवा दिन है और आज भी जो है वहां पर एनकाउंटर जारी है। हमने पहले दिन की अगर हम वहां की बात करें तो पहले दिन जो है वहां पर गोलियों का तबादला शुरू हुआ था और उसके बाद जो है अगर हम आज की बात करें तो अभी जो है वहां पर गोलियों की जो आवाज है वो सुनाई नहीं दे रही है। लेकिन आपको बता दूं कि कल शाम को ही जो है डोडा डोडा के असर इलाके में जो है वहां पर एनकाउंटर शुरू हुआ था और अभी भी जो है वहां पर एनकाउंटर जारी है। और ये अभी बताना कबल वक्त होगा कि वहां पर जो है कितने मिलिटेंट्स ट्रैप है, ये अभी हम नहीं बता सकते कि वहां पर कितने मिलिटेंट्स ट्रैप है। लेकिन आपको बता दूं कि इस हवाले से जो अभी अपडेट आ रहा है वहां पर यह बताया जा रहा है कि वहां पर जो एक आर्मी ऑफिसर है जिसका नाम दीपक बताया जा रहा है, जो कल शदीद तौर पर जख्मी हुए थे, वो जो है जख्मों की ताब न लाए हुए चल बसे हैं। ऐसे में अब आगे भी देखेंगे कि जम्मू कश्मीर में क्या कुछ होगा, वो भी हम सबसे पहले आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए मुझे और मेरे कैमरामैन मीर रईस को दीजिए इजाजत। आप हिना शबीर के साथ देखते रहे Jammu Ladakh vision श्रीनगर।